Guys once again welcome back on my channel maths with Aarna. Class ten area related to circle का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है? बस समझने वाली चीज़ है इसमें, क्वेश्चन बहुत ईजी है। तो देखो क्या कह रहा है ये, theperimeterofasectorofacircleofradius 5.2 is 16.4। देखो ये कह रहा है कि ये मेरा क्या है, सर्कल है। सर्कल का sector, sector किससे फॉर्म्ड होता है, रेडियस से। तो मैं सर्कल का सेंटर ओ लेट कर लेती हूँ और एक sector लेट कर लेती हूँ ए बी, ठीक है। यानी कि ओ ए बी क्या है, required sector of the circle है। इस रिक्वायर्ड sector का मुझे पैरामीटर दिया हुआ है। पैरामीटर का मतलब क्या है, O A plus O B plus length of arc, यानी कि ए बी। ये मुझे गिवन है कितना, 16.4। इस sector का एरिया निकालना है। तो कैसे सॉल्व करते हैं, हेयर यहाँ पर लेट कर लिया मैंने अ सर्कल विद सेंटर ओ, ठीक है। और मुझे गिवन क्या है, perimeter of sector O A B मुझे गिवन है कितना, 16.4 सेंटीमीटर। वो क्या होगा, वो होगा O A plus A B plus O B. कितना गिवन होगा, 16.4, ये मुझे गिवन होगा, ठीक है। A B, A B is the length of sector, और वो क्या होती है, लेंथ ऑफ sector पता है क्या होती है, वो होती है theta by three sixty two pi R, ठीक है। ए बी क्या है, theta by three sixty two pi R plus O B, radius कितनी है 5.2, यहाँ पे पैरामीटर इतना है और रेडियस कितनी है 5.2 सेंटीमीटर, ठीक है। टू सिक्सटीन पॉइंट फोर, तो थीटा बाय थ्री सिक्सटी, या आप ऐसे ए बी ही बी ही रहने दो, हमें निकालना ही तो है, इसको ऐसे ए बी छोड़ दो, तो ए बी ही रहने दो, ठीक। A B is equal to sixteen point four minus two two ज़ फोर, टेन पॉइंट फोर, यानी कि आपका आया 6.0, ठीक है। लेंथ ऑफ आर्क आई आपकी 6.0 सेंटीमीटर, ठीक। अब आपको क्या निकालना है, एरिया ऑफ sector. तो एरिया ऑफ sector होता है theta by three sixty pi R square. अब देखो, अब हम क्या करेंगे यहाँ पे, ये जो सॉल्व करना ही पड़ेगा, करो। ए बी है theta by three sixty two pi R, वो आया सिक्स, तो यहाँ पे ना आप theta by three sixty पाई आर की वैल्यू निकालो और इस टू को ले जाओ नीचे, तो यहाँ पे आपका theta by three sixty pi r आएगा थ्री, ठीक है। मैंने शॉर्ट में ही सॉल्व कर दिया। यहाँ पे theta by three sixty pi r into r कर लो इसको, तो इसकी वैल्यू कितनी है थ्री और आपकी रेडियस कितनी है फाइव पॉइंट टू, तो आपका कितना आएगा थ्री फाइव ज़ीरो fifteen point six centimetre square. आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, मैं इस क्वेश्चन को एक बार फिर से रिपीट कर दूंगी। Thank you.